मेरे साथ बातचीत के लिए बाराबंकी के डीएफओ आकाश वधावन मौजूद हैं। वधावन जी, क्या मैं देख रहा हूँ लगातार ड्रोन कर रहे हैं आप लोग, आ, क्या स्थिति है अब तक, क्या देख पाए हैं, क्या जो दो अन्य भेड़िए बचे हैं पकड़ने के लिए उनकी कोई लोकेशन मिल पा रही है?
देखिए, हम सुबह जैसे ही डे ब्रेक हुआ था पाँच बजे से पहले से ही हम लोग ड्रोन उड़ा रहे हैं। तो अब अप्रॉक्सीमेटली ट्वेल्व आवर्स होने को आया है जो इंसिडेंट साइट है जहाँ से कल कैप्चर किया था उसके फाइव किलोमीटर से भी ऊपर के रेडियस में, सिक्स किलोमीटर के रेडियस से ऊपर में हमने पूरा उसको सर्च कर रखा हुआ है और दो ड्रोन्स कंसिस्टेंटली सर्च कर रहे हैं। अभी तक हमें जैकल्स खूब दिखे हैं, लेकिन वुल्फ्स इसमें कोई भी नहीं अभी तक आया है और लगातार हमारा प्रयास जारी है।
तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि अभी तक तो लगातार लोकेशन मिल रही थी उनकी, पिक्चर्स भी आ रहे थे, फुटेज मिल रहा था उनका, लेकिन अब अचानक से क्या हुआ? कल जो पकड़ा गया है भेड़िया उसके बाद से एक बार भी कोई भेड़िया नहीं दिखा।
अभी तक देखिए नहीं है, अभी भी पाँच बजे हैं, हमारे पास डेढ़ घंटे की सनलाइट है अभी भी, तो हम लगातार उसको इस एरिया को आप देख भी रहे हैं, ड्रोन चल भी रहा है, अभी वापस स्वीप भी कर रहे हैं उसको। जो लास्ट रेस्क्यू ऑपरेशन हुआ भी था उसमें बहुत अच्छे से उसको बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल पे, क्योंकि उसको चेज़ करके भी किया गया था, और इस रेस्क्यू ऑपरेशन में इसके बाद भी अवेयरनेस का भी एक हमें था, क्योंकि एक था कि भाई अगर वो जानवर है उसको अटैक किया है, कहीं उसमें वापस रिटर्न हुआ, कोई कैजुअलिटी ना हो इस तरीके में, ताकि लोग भी थोड़ा ईज्ड अप होंगे इसी उसमें क्या कैजुअलिटी ना हो। तो हमने प्रिवेंशन के लिए भी कल खूब इधर पे गाड़ियाँ चली है, पटाखे क्रैकर्स खूब बर्स्ट हुए हैं, जिससे अब हो सकता है उसके फॉल आउट की वजह से अभी इस लोकेशन में नहीं दिख रहा है, बट अभी जैसे जैसे टेम्परेचर कम होता जा रहा है उसकी प्रोबेबिलिटी है अभी, और उसको लगातार चेक किया जा रहा है। Drones are consistently in the air.
अच्छा, क्या ऐसा भी हो सकता है कि चूँकि आप लोग लगातार उनको ट्रैक कर रहे हैं, पटाखे चल रहे हैं, खदेड़ रहे हैं, घेर रहे हैं, तो जो लगे हुए जिलों की सीमाएं हैं अब उधर भी शिफ्ट हो सकते हैं क्या वो?
जी देखिए, मूवमेंट उसकी, क्योंकि जानवर या कोई भी पंछी, नदियाँ ये किसी सीमाओं से नहीं बंधे होते हैं, वो हमारे लिए सीतापुर, आप लोगों के लिए बाराबंकी बहराइच सीतापुर है। जानवर तो वो सिर्फ अपनी हदें इससे नहीं जानते हैं, बट यहाँ पे कई सारे आइलैंड्स ऐसे हैं बीच में, जो कुछ यहाँ पे भी हैं और कुछ सीतापुर वाले साइड पे भी है, और उन आइलैंड्स के बीच में जो पानी है, वाटर लेवल भी कहीं कहीं जगह पे फ्लक्चुएट करता रहता है, और कई वाटर लेवल्स जो है जो नी डीप हैं या एल्बो डीप तक के हैं, या उससे थोड़ा और चार या पाँच फीट गहरे पे, उस पर कंसिस्टेंटली आराम से स्विम करके निकल भी जा रहा है। हमने उन एरियाज़ में जो यहाँ वाले साइड पे, बहराइच वाले साइड पे जितने भी हमारे आइलैंड्स हैं, उन सभी आइलैंड्स को हमने स्वीप किया। इनफैक्ट डबल स्वीप हमने किया है, और पैरेलली हमने साथ में इसके पगमार्क्स भी हम ट्रेलिंग चेक कर रहे हैं। तो we are on it, not just one method. Technologically हम ट्रेडिशनल पगमार्क चेक वाले मेथड से भी हम उस पर जा रहे हैं, और अब जैसे जैसे मौसम कम होता जा रहा है, संभावना है कि यहाँ पे वो हो जाए, बट अभी तो अभी तक बारह घंटे से ऊपर हमें हो गया है, इस लोकेशन में वो नहीं दिखा।
अच्छा, एक बात ये भी कही जा रही है कि भेड़ियों में बदला लेने का भी कुछ टेंडेंसी रहती है। आप लोगों ने जब तीन भेड़िए पकड़े थे तो उसके बाद से लगातार लोगों पर अटैक बढ़ गए थे, ये बात मुझे वन विभाग के ही अधिकारियों ने बताई है। तो इसको लेकर के भी कुछ आप लोग सोच रहे हैं क्या, किस तरह से, इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, दो किस्म के मैंने पहले बताया ऑपरेशन को, दो प्रॉन्ग्ड हम ऑपरेशन चला रहे हैं। फर्स्ट जो उसका रेस्क्यू वाला ऑपरेशन है, जो रेस्क्यू बिट है, और सेकंड जो लोगों के साथ जो अवेयरनेस वाला बिट है। अवेयरनेस वाला जो एस्पेक्ट है वो रेगुलरली चलता जा रहा है कि लोग थोड़ी एहतियात बरतें, जानवर को अंदर आने से रोकें। और सेकंड जो हमारा जो रेस्क्यू वाला जो पार्ट है, जो प्रोएक्टिवली हम उसको रेस्क्यू करने की कोशिश कर रहे हैं, वो लगा जा रहा है। इसमें जो तीन जानवर जब पहले तीन थे, अब ये जो लास्ट रेस्क्यू हुआ है ये एक मेल हुआ है जो एडल्ट मेल था, तो उसको हमने एक रेस्क्यू किया है। उसके बाद अभी ये इस तरफ दिखा नहीं है कोई भी जो जानवर है हमारा, but we are consistently searching it. और इसी जो आप बता रहे हैं कि जो टेंडेंसी है रिवेंज लेने की, उसके लिए जानवर को इस तरफ किसी भी ह्यूमन हैबिटेशन में हम आने से रोक रहे हैं उसका, क्योंकि जो पुराना ट्रेडिशनल जो पाथ है उसको रोका जा रहा है, बीच में बैरिकेडिंग की जा रही है और लोगों की तरफ से प्रोएक्टिवली जागरूकता का कार्यक्रम किया जा रहा है, जिसमें पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन जो हमारे ऑनरेबल एमएलए साहब हैं उन सभी के द्वारा भी रेगुलरली लोगों को किया जा रहा है।
अच्छा, अभी तक जो आप लोगों ने चार भेड़िए पकड़े हैं वो सब एक ही झुंड से वास्ता रखते थे?
देखिए, लार्जली जब हमने देखा था तो वो एक ही झुंड में, एक ही साथ में, एक पैक में घूमते रहते थे, जिसमें से तीन जो है वो पकड़ लिए गए थे, जो और एक इनफैक्ट चार टोटल हो गए हुए हैं। तो उसमें पहले भी जो वीडियोस हैं जो सरफेस भी हुई है, इंटरनेट पे भी बहुत सारे वीडियोस और न्यूज़ मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे भी आई है, उसमें वो लगातार जाते हुए दिखे हैं और धीरे धीरे करके जो कुनबा है ये छोटा होता जा गया है।
ये जो बदले की भावना वाली बात भेड़िए में कही जा रही है, इसके लिए किस हद तक जा सकते हैं, क्या किस तरह से इसको प्लान करते हैं लोग?
I am afraid ये this is a topic for a wolf expert who can give it. I am just concerned with the rescue operation successfully. हम इस रेस्क्यू ऑपरेशन को सक्सेसफुली कर लें और रिवेंज वाली नौबत ही ना आने दें, हम उससे पहले ही कोशिश कर रहे हैं कि उसके और उसके बीच में बफर बना के उसको रोक लिया जाए।
चलिए, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। आकाश वधावन हैं जिन्होंने डिटेल से बताया कि किस तरह का जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो काम कर रहा है, क्या-क्या टेक्नोलॉजीज यूज़ की जा रही हैं और, और सफलता कब मिलेगी, कैसे मिलेगी। कैमरामैन प्रेम सिंह के साथ Sanjay Tripathi, ABP news, Bahraich.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.